So hello friends, आज किस वीडियो में आपको पताऊँगा Paytm sales job के लिए apply कैसे कर सकते हैं friends और इसके लिए क्या qualification है, आपको कितनी sell ले मिलेगी, कितने allowances आपको मिलेंगे, each and everything, सारी detail आप से discuss करने वाला हूँ friends और already से मैंने पहले से एक वीडियो बना रखी है, friends Paytm के उपर Paytm service agent job के लिए, अब तो रूपिस 30,000 रुपे तक आपको कमाने का मौका मिलता है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिए तो उसका लिंक मैंने नीचे description में share कर दिया जाके आप देख सकते हैं, यह वीडियो जो है, पुराने वाले वीडियो के format से थोड़ा अलग होने वाला है, friends तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है, friends, सबसे पहले अपने Chrome browser के उपर आप सर्च करेंगे, friends, Paytm hiring तो सेम आपको यही आपको भी सर्च करना है, friends, Paytm hiring और यह first option जो आ रहा है, friends, आपको Paytm.com FSE इसके उपर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद, friends, आपके सामने जो details है, वो proper आपको, मैं detail आपको बताने वाला, friends इसमें आपकी जो qualification है, यह, पैन, इंडिया के लिए, friends, आप किसी भी state से हैं, आप apply कर सकते हैं, इसमें अगर आप graduate है, 10th pass है, 12th pass है, आपके पास good communication skill है, और आपके पास smartphone है, तो आप इस job के लिए apply कर सकते हैं, यहाँ पे आप देखे, QR code है, और आपके पास EDC है, EDC का मत लब होता है, friends, PTM का एक payment system है, जिससे आप payment कर सकते हैं, QR code होता है, friends, जो कि आप scan करके payment कर सकते हैं, और यहाँ पे देखे, description यहाँ पे दिया हुआ, आप 2 रूपीज, 60,000 पर मांत आप इसमें जो है, earning कर सकते हैं, कमा सकते हैं, इसमें आपको weekly incentive payouts हैं, और इसमें आपको convenience allowance, mobile allowances भी आपको यह provide करता है, friends, और आपको pay team के payroll पे आपको काम करने का मोगा आपको मिलता है, तो चलिए इसको जान लेते हैं, इस job के लिए apply कैसे करेंगे, यहाँ पर आप जैसे आप क्लिक करेंगे, तो आपके समने कुछ ऐसा interface आजाएगा, और यहाँ पर आप थोड़ आपको डाली है, और second में जो आप interested है, EDC, point of sale और QR code जो भी आपको sale करना है, यहाँ पर उसको select करेंगे, आप select करने के बाद यहाँ पर अपना name fill कीजिए, name fill करने के बाद यहाँ पर आप अपना mobile number डालेंगे, mobile number डालेंगे और यहाँ पर अपना date of birth select करेंगे, और यहाँ education and qualification, 10th pass and 12th pass है, diploma या फिर आपके पास graduation है, तो उसको आप select करेंगे यहाँ से, और यहाँ से आप पैन इंडिया के लिए है, जो आपका state है, उसको आप select करेंगे, state select करने के बाद, friends, आप यहाँ पर अपनी city को select करेंगे, city select करने के बाद, friends, यहाँ पर आपको submit का button दिया ह friends, मिलते हैं के लिए वीडियो में तब तक के लिए, bye, take care.